सब्सक्राइब करें चैनल को और साथ ही बेल आइकन भी दबाएं ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय संतोषी मां दोस्तों, स्वागत है आपका। आइए जानते हैं आज आपकी राशियों का हाल कैसा रहेगा आपका दिन। शुरुआत करते हैं आज के पंचांग से। 10 जुलाई 2024 दिन बुधवार, आषाढ़ मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि सात बजकर बावन मिनट सुबह तक रहेगी। इसके बाद पंचमी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। मघा नक्षत्र दस बजकर पंद्रह मिनट सुबह तक रहेगा। इसके बाद पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र शुरू हो जाएगा। आज का राहुकाल अर्थात दिन का सबसे अशुभ समय दोपहर बारह बजकर बत्तीस मिनट से दोपहर दो बजकर बारह मिनट तक रहेगा। आज का अभिजीत मुहूर्त अर्थात दिन का सबसे शुभ समय कोई भी नहीं है। आज चंद्रमा सिंह राशि में संचार करेगा पूरा दिन रात और सूर्य मिथुन राशि में ही रहेगा। कन्या राशि 10 जुलाई 2024 दिन बुधवार। आज अपने साथी के लिए समय जरूर निकालें और उन्हें अपने निर्णय लेने में शामिल करें, क्योंकि आप अभी किसी बड़ी खरीद या सौदे पर विचार कर रहे हैं। मां के समान कोई स्त्री आपको मार्गदर्शन प्रदान कर सकती है और अपने फैसलों को अपने अनुभव और परिवार के अनुभवों से बताएगी। यह समय प्रयासों के साथ चुनौतियों का सामना करने के लिए अच्छा है। आप मानसिक रूप से बहुत सक्रिय हैं, इसलिए आपके सभी काम बहुत आसानी से हो जाएंगे। किसी भी एक खास काम में ध्यान केंद्रित करना कठिन हो सकता है। अगर इंसान में कुछ करने की इच्छा हो तो दुनिया में कुछ भी असंभव नहीं है। आज का दिन घटनाओं से भरा रहेगा। स्थितियां आपके सामने किसी पुरानी अवांछित बात को फिर से लाकर खड़ी कर सकती हैं, जिससे आप बचना चाहते थे। आपको इस समस्या से निपटने के लिए सहनशील नजरिए से सोचना होगा, क्योंकि आज आप बिना पर्याप्त कारण अपने आप सहित हर किसी पर सख्त हो सकते हैं। इस टकराव से नए अवसर भी आएंगे और अंतिम परिणाम अच्छा ही होगा। दिन फायदेमंद साबित होगा और आप किसी पुरानी बीमारी से काफी आराम महसूस करेंगे। कोई पुराना मित्र आज आपसे आर्थिक मदद मांग सकता है और यदि आप उसकी मदद करते हैं तो आपके आर्थिक हालात थोड़े तंग हो सकते हैं। बच्चों को पढ़ाई पर ध्यान लगाने और भविष्य के लिए योजना बनाने की जरूरत है। आज के दिन आप किसी खूबसूरती से खुद को सराबोर महसूस करेंगे। यदि आप खुद को पेशेवर अंदाज में दूसरों के सामने रखते हैं तो करियर में बदलाव के नजरिए से यह लाभदायक साबित हो सकता है। बातों को सही तरीके से समझने का आज आपको प्रयास करना चाहिए, नहीं तो इसकी वजह से आप खाली समय में इन्हीं बातों के बारे में सोचते रहेंगे और अपना समय बर्बाद करेंगे। आपको महसूस होगा कि शादी के वक्त किए गए सारे वादे सच्चे हैं और आपका जीवन साथी ही आपका सच्चा साथी है।
अपनी योजनाओं को व्यवस्थित करें, इससे उन्हें कार्य रूप देने में सुविधा होगी। दूसरों पर भरोसा करने के बजाय अपनी खूबियों पर भरोसा रखना आपको फायदा देगा। युवा वर्ग को आज कोई उपलब्धि हासिल होने वाली है। काम से संबंधित दबाव बना रहेगा और मर्जी के अनुसार बातें न होने से जीवन में निराशा हो सकती है। इस बात पर जरूर विचार करें कि परिवार के कुछ लोग आपका साथ देंगे, जबकि कुछ लोग विरोध भी कर सकते हैं। जो बातें आपको लक्ष्य की ओर ले जा रही हैं, केवल उन पर ध्यान बनाए रखना जरूरी होगा। करियर से संबंधित लिए गए निर्णय गलत साबित हो सकते हैं, इसलिए दोबारा प्रयत्न करने की भी जरूरत होगी। रिलेशनशिप से संबंधित नकारात्मकता बढ़ सकती है और नींद से जुड़ी परेशानी भी दूर करनी होगी। किसी भी विपरीत परिस्थिति में अपने आत्मविश्वास और आत्मसम्मान को कम ना होने दें। असमंजस की स्थिति में विश्वसनीय लोगों से सलाह मशवरा अवश्य करें, निश्चित ही आपको बेहतर समाधान मिलेंगे। अब बात करते हैं लव लाइफ की। प्यार आपके तन और मन पर आज हावी रहेगा। असल में प्यार हर जगह है, सिर्फ आपको उसकी उपस्थिति के प्रति सचेत रहना होगा। कदम संभाल संभाल कर रखें और अपने मित्रों से सलाह लेने में ना हिचकिचाएं। आपको बहुत सारे विकल्प नजर आएंगे, लेकिन जल्दबाजी में निर्णय लेने से बचें। आपका शांत स्वभाव सबको आपकी ओर आकर्षित करता है और आपके चरित्र पर हल्की सी पहेली सबको अपनी ओर खींचती है। बस आप ऐसे ही रहें और आपका प्रेम जीवन उज्जवल रूप से चमकने वाला है। एकल लोगों के लिए यह अपनी स्वतंत्रता को अपनाने और आत्मखोज में गहराई से उतरने का सही समय है। व्यक्तिगत विकास और आत्म प्रेम पर ध्यान दें। आपके जुनून और रुचि आपको अत्यधिक खुशी और संतुष्टि प्रदान करेंगे। आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा, जिससे आप भावी साझेदारों के लिए और अधिक आकर्षक बनेंगी। जो लोग रिश्तों में हैं, उनके लिए आपका करिश्मा और गर्मजोशी आपके बंधन को मजबूत करेगी। अपने साथी के साथ समय साझा करें और जुड़ने के नए तरीके खोजें। याद रखें कि यह समय व्यक्तिगत विकास और आत्मखोज के लिए महत्वपूर्ण है और आपके प्रयास आपके प्रेम जीवन को और भी उज्जवल बनाएंगे। आपकी जीवंत ऊर्जा आपकी सबसे बड़ी संपत्ति है, इसे चमकने दें। करियर की बात करते हैं। अगर आपने हाल ही में कोई परीक्षा दी है तो आपको सकारात्मक परिणाम मिल सकते हैं। आपको कड़ी मेहनत और समर्पण का फल अवश्य मिलेगा। आप आज वित्तीय योजना के बारे में जानेंगे। निवेश करने से पहले सही योजना पर अपने मित्रों और सहयोगियों से सलाह लें।
प्रस्ताव आपके लिए लाभदायक साबित हो सकता है। आपका दिन कार्यालय में अच्छा रहेगा। आपको आज नए वातावरण में काम करने का मौका मिल सकता है। आपके अनुभव और कौशल से आपके साथी और करीबी सभी प्रभावित हैं और इसका प्रभाव आपके व्यवसाय पर दिखाई देगा। अपने धन, संपर्क और संसाधनों का सही उपयोग करें। आज आप मानसिक रूप से पूरी तरह से सक्रिय हैं और आपको हर प्रयास में सफलता मिलेगी। यह समय चुनौतियों का सामना करने के लिए बेहतरीन है, अपने प्रयासों, कड़ी मेहनत और तर्क के साथ। अपनी स्थिरता और नैतिकता के लिए प्रतिबद्ध रहें, लेकिन अत्यधिक महत्वाकांक्षी होने से बचें। इसका परिणाम निराशाजनक हो सकता है। नए अनुबंध मिल सकते हैं, लेकिन इससे संबंधित अधिक प्रचार करने की जरूरत है। आज निवेश न करना उचित रहेगा। अपने व्यावसायिक संपर्कों को और अधिक मजबूत करें। आज धन संबंधित मामलों में सावधानी बरतना महत्वपूर्ण होगा। यदि आपका कोर्ट कचहरी से संबंधित मामला लंबे समय से विवादित चल रहा था तो आज उस पर प्रगति हो सकती है, तो उसमें आपको जीत अवश्य मिलेगी। कार्यक्षेत्र में आपके अधिकारी यदि आपको कोई बात समझाए तो आपको उसका ध्यान देने की आवश्यकता है, नहीं तो आपका कोई काम बिगड़ सकता है। यदि आप किसी से कोई लेन देन करें तो उसमें पूरी सावधानी बरतें, नहीं तो आपके साथ कोई धोखा हो सकता है। बात करते हैं सेहत की। आप एक साथ काफी कुछ करने का प्रयास कर रहे हैं और अब इसका बुरा प्रभाव आपकी सेहत पर दिखना भी शुरू हो जाएगा। लगातार रातों को देर तक काम करते रहने से आप काम पर पूरा ध्यान नहीं लगा पाएंगे। इसका आपके स्वास्थ्य तथा करियर दोनों पर नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। आपको स्वस्थ आदतें अपनाने की और अधिक ध्यान देना होगा। आज बहुत अच्छी नींद लेने की कोशिश करें। आज का उपाय, आज आप गणेश भगवान की पूजा करें, शुभ रहेगा। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहें। आपका दिन शुभ हो।